तो गाइस फाइनली JCB का चीट कोड आ चुका है 6677 हमारे indian bike driving 3D के लेटेस्ट अपडेट में। तो जल्दी से जाके अपडेट कर लो और JCB को चला लो। लेकिन गाइस JCB को चलाना इतना आसान है नहीं और बहुत लोग को भाई इसको मोड़ने में भी दिक्कत आ रही है। तो आज मैं सब क्लियर करने वाला हूँ इस वीडियो में, इसलिए वीडियो चालू होने से पहले वीडियो को लाइक कर दो और चैनल पर नहीं हो तो सब्सक्राइब कर दो। चलो स्टार्ट करते हैं। तो अगर आपकी भी JCB लेफ्ट राइट नहीं मुड़ रही है गाइस, हमारे बड़े वाले लेफ्ट राइट वाले बटन से मुड़ती है, अगर वो नहीं मुड़ रही है तो इसका एक कारण है और एक ही सॉल्यूशन है जो मैं आपको अभी बता रहा हूँ गाइस। अगर आपके कंट्रोल्स जॉयस्टिक पे हैं तो फिर आपकी JCB लेफ्ट राइट नहीं मुड़ेगी, आपको सेटिंग्स में जाके उनको टच कंट्रोल्स पे करना पड़ेगा, तभी वो वर्क कर रही है। तो गाइस आपको जाना है सेटिंग्स में, देखो कंट्रोल्स में मेरा जॉयस्टिक है ना, इसको आपको टच कर देना है गाइस। इस पर आप दबाओगे तो ये खुद चेंज हो जाता है स्टीयरिंग और टच, तो टच कर लेना, फिर आपकी JCB लेफ्ट राइट मुड़ने लगेगी। तो अब मैं आपको दिखाता हूँ इसको मोड़ के, ठीक है ना। ये देखो ये आराम से बिल्कुल लेफ्ट राइट हो रही है, लेकिन पहले नहीं हो रही थी, आपने देखा होगा। तो, तो ये बस एक सोल्यूशन है, जब तक हमारा ये फिक्स नहीं हो जाता तब तक आप टच पे करके JCB को चला सकते हो। अब मैं JCB को पूरा कंट्रोल करना सिखाने वाला हूँ आपको गाइस, क्योंकि इसमें बहुत सारे बटन है। हमारे पास टोटल इधर चार बटन लेफ्ट में, छः बटन राइट में और चार बटन नीचे गाइस। तो हर चीज़ अलग चीज़ के लिए काम करती है, तो एक एक चीज़ करके मैं आपको सारे बताऊंगा। तो सबसे पहले आपको ये तो पता होगा कि लेफ्ट राइट कैसे करना है। जो हमारे सबसे बड़े बटन है ना, ये लेफ्ट राइट वाले, इससे लेफ्ट राइट होगी और आगे पीछे का भी आपको पता ही होगा, एक्सीलरेटर से आगे होगी और ब्रेक से पीछे होगी। ये तो बेसिक है, है ना। अब चलते हैं हमारे छोटे वाले बटन्स पर। तो सबसे पहले जो हमारे लेफ्ट में ऊपर और नीचे वाले, मैं वो बताता हूँ आपको। तो सबसे पहला बटन जो है ऊपर का, अगर आप वो दबाते हो तो हमारा ये वाला आगे का हिस्सा काम करता है गाइस, ठीक है। ये पूरा ऊपर और पूरा नीचे जाता है, ठीक है। ये आप समझ लेना, ऊपर करोगे तो ऊपर जाएगा, नीचे वाला दबाओगे तो पूरा नीचे की तरफ जाएगा। तो जैसे ये गाड़ी है, है ना, अगर आपको इसको उठाना है तो इसको हमने नीचे किया, ठीक है, और फिर ऊपर किया। अभी मैं कुछ और नहीं दबा रहा हूँ, आपको सिर्फ यही दबा के दिखा रहा हूँ, ठीक है। ये बस गाड़ी में फंस जाए, लेकिन अभी फंस नहीं रही है, तो हमें अब दूसरा वाला चेंज करना है। तो उसके नीचे वाला जो नीचे और ऊपर वाला है ना, उससे गाइस जो आगे का सिर्फ वो जो पार्ट है ना वो हिलता है, ठीक है। तो उससे आप उसको कंट्रोल कर सकते हो। देखो अभी मैंने उसको ऊपर किया तो वो टेढ़ा हो गया है, फिर टेढ़ा होके हम इसको पूरा ऊपर करके है ना गाड़ी को उठा सकते हैं गाइस। तो ये इसका पूरा कंट्रोल है। जो हमारे लेफ्ट में चारों बटन है ये सिर्फ आगे वाले हिस्से के लिए काम करते हैं गाइस, याद रखना। अब चलते हैं हमारे नीचे वाले बटन्स पे। तो नीचे जो लेफ्ट राइट दिया है, इससे हमारा जो पीछे का हिस्सा है ना, ये लेफ्ट राइट होता है गाइस, है ना। तो पीछे वाले हिस्से को आप देखो, मैं इसको अब लेफ्ट राइट करूंगा तो ये देखो लेफ्ट जाता है फिर राइट जाता है ना। और ये जो ऊपर नीचे वाला है, इससे हमारे जो स्टॉपर है ना JCB का, ये ऊपर नीचे होता है। अगर ये पूरा नीचे हो जाता है गाइस तो ये एक स्टॉपर की तरह काम करता है, फिर आपकी JCB हिलेगी नहीं। तो अगर आपको एक जगह JCB को रोक के काम करना है तो आप इसको नीचे कर सकते हो, फिर आपकी JCB एक जगह रुक जाएगी, फिर आप आराम से काम कर सकते हो। और जब काम खत्म हो जाए तो इसको वापस उठा लेना, फिर आपकी JCB वापस चलने लग जाएगी। लेकिन जब तक ये नीचे आपकी जेसीबी गाइस चल नहीं सकती। जैसे मैंने इसको नीचे किया ना अगर, तो ये आप देख सकते हो आपके टायर वहीं रुक जाएंगे, क्योंकि टायर आपके बढ़ ही नहीं सकते, टायर हवा में आ चुके हैं ना, तो अब जेसीबी आगे बढ़ ही नहीं सकती। और अगर आप उसको ऊपर करोगे तो फिर से वो ऊपर हो जाएगा। अब चलते हैं हमारे राइट वाले बटन्स की तरफ गाइस, क्योंकि राइट में छह बटन दिए टोटल। तो ये छह जो बटन है ये पूरे पीछे वाले हिस्से के लिए काम करते हैं। लेफ्ट राइट तो हमारा हो गया है। अब ऊपर नीचे से क्या होगा गाइस, जो सबसे बड़ा वाला हैंडल है ना उसको अगर आपको ऊपर नीचे करना है तो वो पहले बीच वाले को खोलना पड़ेगा, उसके बाद ही वर्क करता है। अब मैं आपको उसको ना पूरा वर्क करके दिखाता हूँ, क्योंकि जब तक ये आप ऐसे ऊपर उठा नहीं लोगे हिस्सा तब तक वो भी काम अच्छे से नहीं करेगा। अब हम आ चुके हैं गैस कैंस के पास, है ना। अब ध्यान से देखना, सबसे ऊपर वाले से देखो पूरा हैंडल हिलता है ना, और बीच वाले हिस्से को करोगे तो सिर्फ बीच वाला हिस्सा ही घूमेगा, पूरा नहीं घूमेगा। पूरा अगर उठाना है ऊपर नीचे तो ऊपर वाला, बीच वाले पार्ट को कंट्रोल करना है तो भाई बीच वाले बटन्स, ठीक है। और नीचे वाले से होता है जो हमारे जो लास्ट वाला पार्ट है ना उसका, जो सिर्फ एक ही पार्ट है ना ब्राउन कलर का, वो वो ऊपर नीचे होता है ना, जिससे आप मिट्टी उठा सकते हो। तो ये है, ठीक है ना, समझ गए गाइस।
समझ रहे हो आप? समझ रहे हो ना?
जो ऊपर वाले हैं उससे पूरा होगा, बीच वाले से करोगे तो सिर्फ बीच वाला होगा, और लास्ट वाला करना है सिर्फ तो फिर नीचे वाले से। ये है पूरा कंट्रोल। और ऐसे आड़ा टेढ़ा कर दोगे तो फिर जेसीबी अटक जाएगी। ये देखो मेरा गैस कैन पता नहीं क्या हुआ, मैं उठाने आया था और मेरी जेसीबी अटक गई गैस कैन के ऊपर। अब पता नहीं कैसे निकलेगी, वो निकल गई निकल गई। अरे ये तो भाई सुपर कार की स्पीड में चल रही है, देख रहे हो गाइस। पता नहीं क्या हुआ, जेसीबी का कुछ ग्लिच हो गया है, अचानक से पूरी सुपर कार की स्पीड में चलने लगी है। हाँ अब वही नॉर्मल थोड़ी। अब गाइस बेटर अंडरस्टैंडिंग के लिए मैं आपको इन सारे पार्ट्स का नाम बताने जा रहा हूँ, तो इससे आपको इजी होगा समझने में। तो सबसे पहले जो आगे वाला पार्ट है, जो भी मैं हिलाते जाऊंगा पार्ट उसको आप देखते जाना, साथ में उसका नाम मैं बताते जाऊंगा। तो जो सबसे आगे वाला पार्ट रहता है गाइस, इसको हम बोलते हैं लोडर वाला पार्ट, ठीक है। तो जो आगे लगा है ब्लैक वाला, जो ब्राउन वाला, वो लोडर है, और जो उसका पूरा हाथ है ना उसको हम आर्म बोलते हैं, तो वो हो जाएगा लोडर आर्म। तो अभी मैं लोडर आर्म ऊपर नीचे कर रहा हूँ। तो ये हम लोग लोडर आर्म ऊपर नीचे कर रहे थे, और उसके जो आगे वाला पार्ट है, जो लोडर पार्ट है, अब हम उसको ऊपर नीचे कर रहे हैं ताकि वो एडजस्ट हो जाए। अब जो पीछे वाला पूरा पार्ट है इसको हम लोग बैक हो बोलते हैं, और इसमें जो देखो बीच का हिस्सा है और ऊपर वाला हिस्सा है, ठीक है ना। नीचे वाला तो भूल जाओ, जो नीचे कर रहा हूँ इसको तो स्टेबलाइजर लेग्स बोलते हैं, क्योंकि ये स्टेबल करने के लिए होता है जेसीबी को। तो पूरा हिस्सा जो है हमारा वो हिलता है हमारे गाइस बूम से, ठीक है ना। जो सबसे ऊपर नीचे वाले बटन है, देखो ये अभी मैं बूम हिला रहा हूँ, इसका जो ये पीछे वाला पार्ट है वो बूम है। आगे के आधा वाला पार्ट जो है वो है हमारी स्टिक गाइस, ठीक है, स्टिक आर्म है, ठीक है ना। पीछे वाला बूम, अभी मैं हिला रहा हूँ स्टिक, और सिर्फ जो आगे लगा है उसको हम बकेट बोलते हैं, है ना, ठीक है। तो आगे लोडर है, पीछे बकेट है, बाकी ये आर्म्स है इसके, है ना। बाकी चलाना तो आप समझ ही गए होंगे। तो ये थे पूरे जेसीबी के कंट्रोल्स गाइस। धीरे धीरे आप चला चला के समझ जाओगे, अगर नहीं समझ में आता तो वापस आके ये वीडियो को देखना तो और क्लियर हो जाएगा। अगली वीडियो में मिलेंगे हम लोग। इस वीडियो को आप लोग लाइक कर दो और चैनल पर नहीं हो तो सब्सक्राइब कर दो। और अगर मेरी पिछली वीडियो देखनी हो आपको इंडियन बाइक ड्राइविंग 3D की, तो आपकी स्क्रीन के ऊपर आ रही होगी, देख लो दबा के।